नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Knowledge Vaani यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हाल ही में हमने एक DigiLocker पे वीडियो बनाया था जिसमें हमने आपको बताया था कि DigiLocker App को आपको मोबाइल में कैसे यूज़ करना है, अकाउंट कैसे क्रिएट करना है, आधार कार्ड को कैसे लिंक करना है और आपका CTET Certificate किस प्रकार से डाउनलोड होगा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आपके ऊपर आ रहे आई आइकन पे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। उसमें दोस्तों आपने बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स दिया है, उसके लिए आप सबका thank you. और आप सबके बहुत से कमेंट्स भी हैं जिसमें आपने अपने बहुत से डाउट्स बताए हैं, क्योंकि CTET Certificate को डाउनलोड करते वक्त कई बच्चों को बहुत सी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही हैं। तो वो सभी प्रॉब्लम्स कौन-कौन सी हैं उन सबको आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, उसका आपको लाइव सॉल्यूशन देंगे। तो इस वीडियो में आपके जितने भी कमेंट हैं उनको हम देखेंगे और उनके लाइव सॉल्यूशन देने का प्रयास करेंगे। ये वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन आपके जितने भी डाउट हैं वो सब क्लियर हो जाएंगे इस वीडियो को देखकर। इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस कर लेना। और दोस्तों लास्ट में हम इसमें आपको बताएंगे कि आपको DigiLocker जो आपकी मार्कशीट है उसको वेबसाइट से कैसे डाउनलोड करेंगे, ये भी हम आपको आज की इस वीडियो में पूरा प्रोसेस बताएंगे। इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, अपनी फर्स्ट प्रॉब्लम आपकी जो है उससे स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहली प्रॉब्लम जो आप में से ज़्यादातर लोग फेस कर रहे हैं और आपने हमें कमेंट में बताया है वो ये है कि मोबाइल नंबर ऑलरेडी रजिस्टर्ड बता रहा है। तो दोस्तों ये क्यों बता रहा है, पहले आप इसका रीज़न जान लीजिए। एक्चुअली ये इसलिए बता रहा है क्योंकि जो आप मोबाइल नंबर डाल के साइन अप कर रहे हैं उस वो नंबर जो है आपका DigiLocker पर पहले से ही उस नंबर पे अकाउंट बन चुका है, यानी कि आपका मोबाइल नंबर जो आप डाल के साइन अप कर रहे हैं वो ऑलरेडी DigiLocker पे रजिस्टर्ड हो चुका है। चलिए हम आपको दिखा देते हैं इसका बिल्कुल लाइव प्रोसेस। दोस्तों देखिए, हमने पिछली वीडियो में उस नंबर पे एक नंबर मोबाइल नंबर पे अपना अकाउंट बनाया था, तो उसी पे अगर हम दोबारा बनाने की कोशिश करते हैं तो जो आप हमें मैसेज बता रहे थे ये शो कर रहा है तो वो शो करेगा, तो हमें भी शो करेगा। यहाँ पे देख लीजिए आप, मैं यहाँ पे साइन अप पे क्लिक करता हूँ, तो साइन अप पे जैसे क्लिक करके यहाँ पे मैं मोबाइल नंबर फीड करूँगा, तो जल्दी से मैं मोबाइल नंबर फीड कर लेता हूँ। तो मैं मोबाइल नंबर डाल चुका हूँ और जैसे ही मैं यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे कि यहाँ पर देखिए लिखा हुआ आ रहा है mobile number already registered with DigiLocker. तो ये इसलिए आ रहा है क्योंकि इस नंबर पे हमने जो है ऑलरेडी से अकाउंट बना रखा है। तो अगर आपके में भी ऐसे ही कोई मैसेज शो कर रहा है तो इसका मतलब आपका भी अकाउंट जो है वो बना हुआ है। तो ये तो हो गई पहली प्रॉब्लम आपकी सॉल्व। तो अगर आपका अकाउंट बना हुआ है तो दूसरी प्रॉब्लम यहाँ पे ये फेस की जाती है कि आपकी यूज़र आईडी और पासवर्ड क्या है। तो अगर आपके पास यूज़र आईडी और पासवर्ड आपने कभी पहले अकाउंट बनाया था और आपको पता है तब तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो आपको साइन इन करना है, यूज़र नेम पे यहाँ पे यूज़र नेम फिल करना है, पासवर्ड फिल करना है और यहाँ से आप जैसे ही साइन इन पे क्लिक करेंगे तो आप जो है DigiLocker में साइन इन हो जाएंगे। अगर आप जो है आपको याद नहीं है, ठीक है, तब आपको कौन सा प्रोसेस यूज़ करना है। कई बच्चों ने मुझे कहा, बताया भी है कमेंट में कि हम अपना आईडी और पासवर्ड भूल चुके हैं तो कैसे पता करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, दोबारा से इसको पीछे चलते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही आप साइन इन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पर साइन इन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको नीचे दो ऑप्शन मिलते हैं, फॉरगेट पासवर्ड और फॉरगेट यूज़र नेम। यानी कि अगर आप भूल जाते हैं कि आपकी आईडी और पासवर्ड क्या है तो आप दोनों को यहाँ से पता कर सकते हैं। तो इसको कैसे पता करना है तो चलिए देख लेते हैं। ये आपकी प्रॉब्लम नंबर टू है, इसको इसका सॉल्यूशन भी चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों आपकी दूसरी प्रॉब्लम कि आप जो है आईडी और पासवर्ड भूल चुके हैं या फिर आपका मोबाइल नंबर ऑलरेडी रजिस्टर्ड बता रहा है तो आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड नहीं पता है, तो आपको वो कैसे पता करना है, चलिए अब इसको देख लेते हैं। मान लीजिए जो पिछली बार हमने यूज़र आईडी और पासवर्ड जनरेट किया था वो हम भूल चुके हैं, बस हमें मोबाइल नंबर पता है कि हमने कौन सा फीड किया था। तब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप साइन इन पे क्लिक करेंगे तो आपके नीचे यहाँ पर ऑप्शन आएंगे फॉरगेट पासवर्ड और फॉरगेट यूज़र नेम। तो आपको पहले यूज़र नेम, चलिए पहले यूज़र नेम जान लेते हैं। तो फॉरगेट यूज़र नेम पे हम क्लिक करते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका क्रोम ब्राउज़र पे ये ओपन होगा वेबसाइट। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन होंगे, एक आधार यूज़र, एक नॉन आधार यूज़र। यानी कि अगर आपने पहले जो अकाउंट आधार उसके साथ लिंक किया होगा तो यहाँ पर आप जो है यहाँ पे डाल के उससे वेरीफाई करके भी आप पता कर सकते हैं अपना यूज़र नेम। मान लीजिए हमने उस समय आधार लिंक नहीं किया था, तब हम जो है सेकंड वाला ऑप्शन नॉन आधार यूज़र पे क्लिक करेंगे। तो नॉन आधार यूज़र पे क्लिक कर दिया और यहाँ पर ये कह रहा है एंटर मोबाइल नंबर। तो हमें मोबाइल नंबर पिछला याद है जो हमने पिछली बार अकाउंट बनाते वक्त जो डाला था, इसलिए हम यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर जल्दी से फीड करने वाले हैं। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर अपना डाल देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं मोबाइल नंबर डाल चुका हूँ और जैसे ही आप यहाँ पे मोबाइल नंबर डालेंगे यहाँ पर आपको वेरीफाई वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा विद इन 27 सेकेंड। तो यहाँ पर ओटीपी हमारे पास आ चुका है, तो आपको यहाँ पे ओटीपी जो है वो फिल करना है। तो चलिए ओटीपी फिल कर लेते हैं। जैसे ही आप ओटीपी फिल करेंगे उसके बाद आप जो है वेरीफाई ओटीपी क्लिक ओटीपी पे क्लिक कर दीजिए। तो वेरीफाई ओटीपी पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ देखिए हमारा यहाँ पर यूज़र नेम इसने बता दिया है कि your user name is this. तो हमें अपना यूज़र नेम यहाँ पे पता लग गया है। तो दोस्तों अब आपको अपना यूज़र नेम जो है वो पता चल चुका है, यानी कि यूज़र आईडी जो है आपको पता चल चुकी है। अब आपको अपना पासवर्ड पता करना है तो आपको दोबारा से ऐप पे आ जाना है और आपको जो है इस पे साइन इन पे दोबारा से क्लिक कर देना है। तो साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर फॉरगॉट पासवर्ड का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको दोबारा से क्लिक करना है। जैसे ही आप फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो आप फिर से क्रोम ब्राउज़र में आ जाएंगे। यहाँ पर फिर से वही दो ऑप्शन आएगा, आधार यूज़र और नॉन आधार यूज़र। यानी कि अगर आपने अपना आधार लिंक कर रखा होगा पहले से तो यहाँ पे आप अपना आधार नंबर डाल के वेरीफाई पे क्लिक करें, तब आपको आपका पासवर्ड बता दिया जाएगा। अगर आपने अपना आधार लिंक नहीं किया था तब आपको नॉन आधार वाला ऑप्शन फिर से यूज़ करना है। तो हमने आधार नहीं लिंक किया है मान लीजिए, तो हम नॉन आधार यूज़र पे क्लिक करते हैं, यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर फीड कर देते हैं। तो दोबारा से अपना मोबाइल नंबर हमें यहाँ पे फीड करना है, तो चलिए जल्दी से हम इसको फीड कर देते हैं। यहाँ पर हम अपना जो है मोबाइल नंबर डाल चुके हैं, यहाँ पर आपको अब वेरीफाई पे क्लिक करना है। तो वेरीफाई पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास फिर से एक ओटीपी आएगा।
तो विद इन ट्वेंटी सेवन सेकेंड जो है आपके पास ओटीपी आ जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ओटीपी हमारे पास आ चुका है, चलिए अब इसको जल्दी से फिल कर लेते हैं। तो ओटीपी हम डाल चुके हैं, अब आपको यहाँ पे वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करना है और इसको ओके कर देना है। तो वेरीफाई ओटीपी हमने क्लिक कर दिया। जैसे ही आप वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करेंगे तब उसके बाद आपको जो है क्रिएट न्यू पासवर्ड को जनरेट करने का आपके पास ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आप नया पासवर्ड जो है जनरेट कर पाएंगे, यानी कि अब आप जो अपना पासवर्ड रखना चाहते हैं वहाँ यहाँ पर फिल करके आप अपना पासवर्ड रख सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, आपको जो है पासवर्ड में लेटर्स यानी कि ए बी सी डी वगैरह यूज़ करनी है, एक सिंबल यूज़ करना है और नंबर को यूज़ करना है, और उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने पे आपका नया पासवर्ड जो है जनरेट हो जाएगा। तो इस, इस प्रकार आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड जो है वो पता कर लेना है। चलिए हम अपना पासवर्ड भी जो है नया रख लेते हैं, फटाफट जल्दी से इसमें फीड कर देते हैं। तो अब यहाँ पे हम अपना पासवर्ड जो है नया डाल चुके हैं और यहाँ पर आपको जो है सबमिट कर लेना है और अपना पासवर्ड को कहीं पे नोट डाउन कर लीजिएगा। तो जैसे ही यहाँ पे सबमिट करते हैं तो ये देखिए, ये बता रहा है यहाँ पर कि your password has been changed, यानी कि अब जो आपके आपने पासवर्ड इसमें नया डाला है वो आपका अब नया पासवर्ड जनरेट हो चुका है। और यूज़र आईडी तो हमने पहले ही पता कर ली थी, तो अब आपके पास यूज़र आईडी और पासवर्ड दोनों पता लग चुके हैं। तो ये आपकी जो दूसरी प्रॉब्लम है ये भी आपकी यहाँ पर सॉल्व हो चुकी है। तो दोस्तों अब आपको जो है अपना यूज़र आईडी और अपना जो आपका पासवर्ड है वो आपको पता चल चुका है। आपको इसको कहीं पे नोट डाउन करके रख लेना है, आपके ये बहुत काम आने वाला है। तो अब जो है आपको जो है यहाँ पे साइन इन का जो प्रोसेस है आपको यहाँ पे करना है। अब, अब आपको साइन अप बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि आपका मोबाइल नंबर भी रजिस्टर्ड है, आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड ही पता लग गया है। तो अब आपको अब साइन इन का ऑप्शन यूज़ करना है और DigiLocker अकाउंट में साइन इन हो जाना है। दोस्तों आप में से कईयों ने कमेंट किया है कि आपके जो आपका जो कमेंट है उसमें ये लिखा है कि आप में ये शो कर रहा है कि you have already registered log in user, log in using your credential. तो क्रेडेंशियल का यहाँ पे मतलब होगा कि आपकी आईडी और पासवर्ड की हेल्प से आपको साइन इन करना है और आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं, आपको दोबारा से रजिस्टर्ड करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये तीसरी प्रॉब्लम थी आपकी, तो इसका सॉल्यूशन भी यहाँ पे मिल चुका है। तो हमने अभी यूज़र आईडी जो पासवर्ड अपना अभी जो नया पता किया है, चलिए उसको डाल के हम इसको साइन इन कर लेते हैं। तो साइन इन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर जल्दी से अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं अपना यूज़र नेम जो मैंने अभी पता किया था वो और पासवर्ड जो मैं पुराना भूल गया था, जो नया जनरेट किया था वो दोनों ही मैं यहाँ पे डाल चुका हूँ। और अब मुझे यहाँ पर साइन इन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं यहाँ पे साइन इन पे देखिए क्लिक करता हूँ, आपका यहाँ पर साइन इन हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर ये साइन इन हमारा यहाँ पर हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हमने आधार कार्ड अभी इसमें लिंक नहीं किया है, तो इसलिए यहाँ पर ये दिखा रहा है कि लिंक your Aadhaar now. और यहाँ पर आपको आधार लिंक करने के लिए हमने आपको पिछली वीडियो में जो है डिटेल बताया था कि आपको आधार, आधार कार्ड जो है कैसे लिंक करना है। तो दोस्तों अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आ रहे आई आइकन पे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं और पूरा प्रोसेस जान सकते हैं। वैसे हमने उस वीडियो में आपको बताया था कि आपको आधार जो है अगर DigiLocker अकाउंट से लिंक करना है तब आपके पास दो वे रहते हैं आपको लिंक करने के। पहला जो रहता है मोबाइल के थ्रू ओटीपी और एक होता है फिंगरप्रिंट स्कैन। तो मोबाइल के थ्रू ओटीपी में अगर आप जो है उसको आप अपने आप खुद कर सकते हैं, जबकि फिंगरप्रिंट जो स्कैनिंग वाला सेकंड ऑप्शन है उसके लिए आपको साइबर कैफ़े जाना पड़ेगा जहाँ पर फिंगरप्रिंट स्कैन होते हों। तो अगर आप पहला ऑप्शन यूज़ करना चाहते हैं यानी कि खुद करना चाहते हैं, और अगर आप मोबाइल ऐप का यूज़ कर रहे हैं तो आपका जो है आधार लिंक नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों हमारे साथ भी ये प्रॉब्लम फेस हमने कर चुके हैं। हमने जब उस पर लिंक your आधार नाव पे क्लिक किया था, यानी कि यहाँ पर क्लिक किया था, और जैसे ही ऑप्शन खुलता है यहाँ पर अगर आप अपना आधार नंबर डालते हैं और इस पर टिक करके कंटिन्यू करते हैं तो क्या होता है कि आपके पास आपके आधार नंबर के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी तो आ जाता है, लेकिन जब आप यहाँ पर फिल करोगे तो वो उसको इनवैलिड बताएगा। तो आपको ये जो है ये प्रोसेस आपको वेबसाइट पे करना है। तो चलिए मैं बता देता हूँ आपको वेबसाइट पर किस प्रकार से करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और गूगल सर्च पे लिखना है DigiLocker dot G O V dot in. तो जल्दी से हम लिख लेते हैं DigiLocker, ये लिखा है। तो यहाँ पर जैसे ही आप DigiLocker dot G O V dot in website को ओपन करेंगे तब आपको यहाँ पर थ्री डॉट्स दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो है यहाँ पर आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से डेस्कटॉप साइट कर लेना है, यानी कि ये वाला ऑप्शन आपको चूज़ करना है। तो जैसे ही आप डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करेंगे तो जैसा कंप्यूटर में खुलता है तो उस तरह से यहाँ पे खुल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे खुल चुका है और यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन दे रहा है यहाँ पे साइन इन का। तो आपको अपनी यूज़र आईडी और पासवर्ड तो पता लग ही गया है, तो आपको यहाँ पे साइन इन पे जल्दी से क्लिक कर लेना है और साइन इन कर लेना है। तो चलिए इसको साइन इन फटाफट कर लेते हैं। तो साइन इन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपनी लॉगिन क्रेडेंशियल यानी कि जो भी आपकी यूज़र आईडी और पासवर्ड है वो यहाँ पे आपको फिल कर देना है। तो चलिए हम इसको फटाफट फिल कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं यूज़र नेम और पासवर्ड डाल चुका हूँ। जो यूज़र नेम मैंने पता किया था फॉरगेट यूज़र नेम की हेल्प से, और जो पासवर्ड मैंने नया जनरेट किया था, जो पासवर्ड मैं भूल गया था। तो यहाँ पर अब आपको साइन इन करना है और साइन इन करते ही सार आप जो है अकाउंट में यहाँ पर वेबसाइट में साइन इन हो जाएंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये साइन इन हो चुका है, क्योंकि दोस्तों इस अकाउंट पे मैंने अपना आधार लिंक नहीं किया है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर to link your Aadhaar number. तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये आधार लिंक करने के लिए कह रहा है। तो यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर डालना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे टिक करना है, उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू करना है। तो ये प्रोसेस आप तब करेंगे जब आपको अब पता है कि आपका आधार नंबर जो है उसके साथ आपका कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है, यानी कि आपके आधार कार्ड के साथ कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। अगर वो एक्टिव है और आपको वो पता है तब आपको ये वाला ऑप्शन यूज़ करना है। फिर उस पर ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आप इसमें फिल करेंगे और उसके बाद वेरीफाई हो जाएगा। तो अब आपका जो आधार है वो इसमें लिंक हो जाएगा। और अगर आप जो है अपना मोबाइल नंबर आपको नहीं पता है या आपका मोबाइल नंबर गलत लिंक है या आपका मोबाइल नंबर बंद हो चुका है, तब आपको जो है यहाँ पर देखिए ऑप्शन लिखा है, यहाँ पर थोड़ा जूम कर देते हैं इसको। देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा है कि to link Aadhaar with DigiLocker without OTP.
यानी कि ओटीपी यानी कि वन टाइम पासवर्ड। तो ये तो उस पर आएगा जिसमें मोबाइल नंबर है। अगर आपका मोबाइल नहीं है तो अब आपको यहाँ पे क्लिक here, यहाँ पे क्लिक करना है। तो दोस्तों अगर आपका जो मोबाइल नंबर है वो आधार के साथ लिंक नहीं है या फिर वो एक्टिव नहीं है या फिर वो नंबर बंद हो चुका है, तब आपको जो है यहाँ पे क्लिक करना है to link Aadhaar with DigiLocker without OTP click here. तो यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो ये आपको एक नए पेज पे ले जा लेगा। तो थोड़ा वेट करते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये आ चुका है, ठीक है। इस यहाँ पर आपको जो है अपना आधार नंबर डालना है। आधार नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे लिंक नाव पे क्लिक करना है। तो पहले यहाँ पे लिंक नाव पे क्लिक करके देख लेते हैं। तो दोस्तों ये ऑप्शन यहाँ पे नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पे हमने टिक नहीं किया है। तो यहाँ पे भी आपको टिक कर लेना है। तो टिक करने के बाद यहाँ पे आपको लिंक नाव पे क्लिक करना है। तो लिंक नाव पे क्लिक कर देते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये आ, लिंक नाव पे क्लिक करने के बाद ये ओटीपी इसने यहाँ पर भेज दिया है। तो यहाँ पर आपको जो है ओटीपी जो भी आपका आएगा वो यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक कर देना है और आपका जो है आधार आपका लिंक हो जाएगा। तो ये तो मोबाइल के थ्रू हो गया। अगर आपका बाई चांस मोबाइल नंबर नहीं एक्टिव है तब आपको क्या करना है, लिंक आधार विदाउट ओटीपी पे क्लिक करना है। तो जैसे ही अब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ डिटेल फिल करने के लिए ये बोल रहा है। तो यहाँ पर आपको अपनी डिटेल फिल कर देनी है। तो चलिए हम जल्दी से इस डिटेल को फिल कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अपना नाम, यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट करके और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद यहाँ पे टिक करके यहाँ पे आपको लिंक नाव पे क्लिक करना है। तो जैसे ही यहाँ पे हम लिंक नाव पे क्लिक करते हैं तो देखिए ये प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पर हमारा जो आधार है वो इसके साथ लिंक हो चुका है। तो बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि हमारा जो आधार है वो अब यहाँ पे लिंक हो चुका है। तो यहाँ पे अब हम डैशबोर्ड पे चलते हैं दोबारा से। दोस्तों अब हम डैशबोर्ड में आ चुके हैं। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा आधार कार्ड तो इसके साथ वैसे लिंक तो नहीं हुआ है, क्योंकि अगर ये लिंक हो जाता तो यहाँ पर से ये ऑप्शन हट जाता, लेकिन मगर इसमें जो है इन्होंने वेरीफाई कर लिया है, यानी कि अब आप अपना जो सीटेट का सर्टिफिकेट है उसको यहाँ से आप इसको ले सकेंगे। और जहाँ तक रही इसको लिंक होने की बात और यहाँ पे शो करने की बात, तो ये शो तभी करेगा जब इसमें आप जो है या तो फिंगरप्रिंट के थ्रू जो है इसको आप ई के वाई सी करवा लेते हैं या फिर मोबाइल नंबर के थ्रू ओ टी पी जब आप इसको फिल कर देंगे तभी वो इसमें शो करेगा। तो दोस्तों इतना करने से तो आपका जो है अपना आपका जो CTET Certificate है वो ईजिली यहाँ से आपका डाउनलोड हो जाएगा। गेट मोर नाउ पे क्लिक करके इसको अभी देखेंगे कैसे डाउनलोड करना है। और जब आप दोस्तों अपना आधार सेंटर पे जाएंगे तो आप वहाँ पे अपना मोबाइल नंबर जब चेंज कराएंगे या अपडेट कराएंगे उसके बाद आपको दोबारा से DigiLocker की साइट पे आना है और साइन इन कर लेना है। और साइन इन करने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है अपडेट your profile here. जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तब आपके सामने एक पेज ओपन होगा और इस पेज, पेज पे आप यहाँ देख सकते हैं update DigiLocker profile to latest Aadhaar data. तो जब आप उसको चेंज करवा लेंगे अपने मोबाइल नंबर को तब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो फिर से ओटीपी भेजेगा, उस ओटीपी को आपको फिल करके वेरीफाई करना है। और जैसे ही आप वेरीफाई करेंगे तब आप जब डैशबोर्ड पे जाएंगे तब आपका यहाँ से जो ये ऑप्शन है ये वाला, ये वाला ऑप्शन हट जाएगा और यहाँ पे इसी डॉक्यूमेंट वन आ जाएगा और आपका आधार शो करने लग जाएगा, जिसको आप डाउनलोड भी कर पाएंगे।
तो दोस्तों आपकी ये वाली प्रॉब्लम यानी कि जो फोर्थ प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो चुकी है, जिसमें हमने आपको बता दिया है कि आपको अपना आधार जो है वो किस प्रकार से DigiLocker के साथ लिंक करना है विद मोबाइल यूजिंग ओटीपी। और अगर आपका मोबाइल नंबर जो है आधार के साथ जो लिंक है वो खो चुका है या इनएक्टिव है, ठीक है, तो आपको किस प्रकार से अपना आधार कार्ड DigiLocker के साथ लिंक करना है और CTET सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है। तो अब अपने आपकी नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ चलते हैं कि जो मोबाइल से जो है सीटेट का सर्टिफिकेट डाउनलोड नहीं हो रहा है, चलिए उसको भी देख लेते हैं। अब दोस्तों जो स्टूडेंट्स अपना अकाउंट जो है DigiLocker पर सक्सेसफुली क्रिएट कर चुके हैं और अपना आधार कार्ड भी सक्सेसफुली लिंक कर चुके हैं, अब उनके साथ प्रॉब्लम ये आ रही है कि जब वो अपना मोबाइल से मोबाइल ऐप से जब अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर रहे हैं सीटेट का, तो वो डाउनलोड नहीं हो रहा है मोबाइल ऐप से और ये बता रहा है कि नॉट इश्यू बाय इश्यूअर। तो चलिए इस प्रॉब्लम को पहले देख लेते हैं ये कहाँ पे बता रहा है। तो हमें यहाँ पर गेट मोर नाउ पे क्लिक करना है। तो हम गेट मोर नाउ पे क्लिक करते हैं। तो गेट मोर नाउ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सीबीएसई सेलेक्ट करना है। तो थोड़ा लोडिंग हो रहा है तो देख लेते हैं। तो यहाँ पर ये लोडिंग हो चुका है। यहाँ पर देखिए सीबीएसई यहाँ पे आपको देखना है और इसके बाद यहाँ पे आपको टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट मार्कशीट पे क्लिक करना है। और यहाँ पर जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो ये प्रोसेस होने के बाद ये खुल जाता है। दोस्तों ये मोबाइल ऐप पे हम कर रहे हैं। यहाँ पर आपका आधार कार्ड में जो नाम आपने जो इसमें रजिस्टर्ड कर दिया है वो यहाँ पे नाम शो कर रहा होगा। यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर डालना है। तो जल्दी से इसमें हम अपना रोल नंबर जो है डाल लेते हैं। तो रोल नंबर हम डाल चुके हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना मंथ सेलेक्ट करना है। तो मंथ यहाँ पे दिसंबर, उसके बाद यहाँ पे आपको ईयर सेलेक्ट करना है 2018। उसके बाद यहाँ पे आपको टिक करना है और टिक करने के बाद जैसे ही आप यहाँ पे गेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करते हैं, यानी कि इस पे जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो देखिएगा यहाँ पे ये नीचे दिखाएगा नॉट इशू बाय इशूअर। तो जैसे ही यहाँ पे क्लिक करते हैं तो देखिए आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे दिखा रहा है no record available in issuer database. तो ये इसलिए बता रहा है, ये एक्चुअली ऐप की प्रॉब्लम है, इसमें अभी अपडेट आएगा तो ये प्रॉब्लम सही हो जाएगी। तो वही मैं आपको बता रहा था कि जो आपका सीटेट का सर्टिफिकेट है या आपकी जो फ़िलहाल तो मार्कशीट ही आई है, सर्टिफिकेट भी जल्दी आ जाएगा। तो जो मार्कशीट है ये आपकी मोबाइल ऐप से डाउनलोड नहीं हो रही है, तो इसके लिए आपको वेबसाइट पे जाना पड़ेगा और वहाँ से आपका ईजिली डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए अब चलते हैं वेबसाइट पर, देख लेते हैं कि वेबसाइट से आपको सर्टिफिकेट किस प्रकार से डाउनलोड करना है। तो दोस्तों मैं क्रोम ब्राउज़र में आ चुका हूं और DigiLocker वेबसाइट जो है मैंने ओपन कर ली है, जैसे मैंने आपको पहले करके दिखाया था। और इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करके, ये वाला जो थ्री डॉट्स है इस पे हमने यहाँ पे क्लिक करके इसको डेस्कटॉप मोड पे कर रखा है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे डेस्कटॉप साइट मोड पे हमने इसको कर रखा है। उसके बाद यहाँ पे आपको गेट मोर नाउ का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको यहाँ पे इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे गेट मोर नाउ पे क्लिक करते हैं तब उसके बाद आपको यहाँ पे पार्टनर नेम सेलेक्ट करना है यहाँ पर और डॉक्यूमेंट टाइप सेलेक्ट करना है। तो जल्दी से पार्टनर नेम में यहाँ पर आपका सीबीएसई आ जाएगा। तो यहाँ पे आप सीबीएसई सर्च कीजिएगा तो ये आ गया, तो इसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन पे यहाँ पे नीचे की तरफ क्लिक करना है जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तब आपका यहाँ पे ऑप्शन दिखाएगा टीईटी मार्कशीट का। तो जैसे ही हमने यहाँ पे क्लिक किया तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर ये टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट मार्कशीट का ऑप्शन दिखा रहा है। तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो उसके बाद देखिए यहाँ पर ये डिटेल आ चुकी है आपकी। यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर फिल करना है, यहाँ पर आपको ईयर, यहाँ पे मंथ सेलेक्ट करना है, इसको चेक करके गेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर देना है। चलिए इसको फटाफट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना रोल नंबर डाल देता हूँ। तो यहाँ पर अपना रोल नंबर डाल देते हैं, किसी बच्चे का है ये। यहाँ पर ईयर सेलेक्ट कर लेते हैं 2018 और यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं दिसंबर और उसके बाद यहाँ पे इसको चेक कर देते हैं और चेक करने के बाद यहाँ पे गेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर देते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे और थोड़ी ही देर बाद ये आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ऑप्शन आ चुका है do you want to download. तो यहाँ पर आप डाउनलोड पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपकी जो सीटेट की मार्कशीट है वो आपकी डाउनलोड हो जाएगी। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि डाउनलोड हो चुकी है। तो इस तरह से आपको जो है सीटेट की जो मार्कशीट है वो आपको डाउनलोड करनी है वेबसाइट के थ्रू। तो अब आप समझ गए होंगे ये प्रॉब्लम भी आपकी अब सॉल्व हो चुकी है। चलिए दोस्तों, अब जान लेते हैं आपने क्या-क्या हमें कमेंट किए हैं और उसमें आपने अपनी क्या प्रॉब्लम्स बताई है, तो उसका सॉल्यूशन देने का हम पूरा प्रयास करेंगे। तो चलिए देखते हैं पहला कमेंट। यहाँ पर पहला कमेंट है प्रतिभा पांडे का। तो ये पूछ रही हैं कि मेरा not record found बता रहा है और मेरे 90 मार्क्स हैं जनरल कैटेगरी में। तो कॉन्ग्रेचुलेशन, आप जो है क्वालिफाई कर चुके हैं। तो जनरल कैटेगरी में 90 मार्क्स से आपका क्वालिफाई होगा क्योंकि 60% बन जाता है और आपका CTET Certificate और मार्कशीट आपका दोनों DigiLocker पे आ जाएगा। और बता दें कि आप अगर मोबाइल ऐप से डाउनलोड कर रही हैं तो आपकी अभी ये डाउनलोड नहीं हो पाएगी, क्योंकि अभी हमने आपको लाइव करके दिखाया है कि मोबाइल ऐप से डाउनलोड नहीं हो रहा है। तो आपको जो है अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में जाना है, उसमें DigiLocker वेबसाइट ओपन करनी है डेस्कटॉप मोड पे, और उसके बाद आपको जो है अपनी डिटेल फिल करके आपको सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है। तो आपकी जो मार्कशीट है वो ईजिली डाउनलोड हो जाएगी और आपका सर्टिफिकेट भी इसी प्रकार से डाउनलोड होगा। तो हमारे पास जो नेक्स्ट कमेंट आया है वो भी इसमें भी यही प्रॉब्लम बता रही है कि नो रिकॉर्ड फाउंड बता रहा है। तो आप भी जो है मोबाइल ऐप की जगह पे अपने मोबाइल का क्रोम ब्राउज़र यूज़ करें। नेक्स्ट यहाँ पर हमारे पास कमेंट है कि मोबाइल ऑलरेडी रजिस्टर्ड दिखा रहा है। तो इस प्रॉब्लम का हमने सबसे पहले सॉल्यूशन आपको बताया है। तो आप जो हैं ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं, अपना user ID, forget user ID और पासवर्ड आपको जो है पता करना है, तो उसका प्रोसेस हम बता चुके हैं। नेक्स्ट है कि सर ऐप डिलीट होने के बाद से दोबारा से शो क्यों नहीं हो रहा है, मोबाइल डालते हैं और दिखाता है कि ऑलरेडी रजिस्टर्ड। तो इसका मतलब ये हुआ है कि आपने पहले ऐप आपने जब इंस्टॉल करी थी तब आपने अकाउंट बना रखा होगा, तो आपकी यूज़र आईडी और पासवर्ड भी आपका जनरेट हो रखा होगा। तो अगर आपको वो यूज़र आईडी और पासवर्ड याद है तो आप ईजिली लॉगिन कीजिए या फिर साइन इन कीजिए, साइन अप मत कीजिएगा, साइन इन कीजिएगा, तब आपका जो है अपना जो आपका अकाउंट है वो लॉगिन हो जाएगा और आपकी जो डिटेल थी वो फिर से शो हो जाएगी। और अगर आपको आईडी पासवर्ड याद नहीं है तो फॉरगेट आईडी और पासवर्ड का ऑप्शन यूज़ करना है, जैसा कि हमने वीडियो में शुरू में आपको बताया है। नेक्स्ट यहाँ पर बता रहा है कि मैं डाउनलोड करने के बाद ऐप डिलीट हो गई तो सर मैं कैसे चालू करूँ। तो आपको जो है प्ले स्टोर पे जाना है और दोबारा से ऐप को डाउनलोड कर लेना है और आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड डालना है साइन इन वाले में।
और अगर आपको पासवर्ड और आईडी जो है याद नहीं है तब आपको फॉरगेट आईडी और पासवर्ड करना है, जैसे कि हमने आपको प्रोसेस में बताया है। नेक्स्ट कमेंट है कि hello sir, hi Monika, 88 marks हैं OBC category but marksheet not found बता रहा है। तो आप भी जो हैं मोबाइल ऐप यूज़ कर रहे होंगे इसलिए आपका जो है शो नहीं कर रहा है। आपको भी मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में जाना है, वहाँ पर आपको चेक करना है, वहाँ पे आपका डाउनलोड ईजिली हो जाएगा जैसे हमने आपको बताया है। और आप जो है क्वालिफाई हैं क्योंकि ओबीसी एससी एसटी के लिए 82 मार्क्स पे क्वालिफाई हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर कमेंट आया है वेरी नाइस thank you. उसके बाद यहाँ पे कमेंट है कि if I enter mobile number it is showing number is not active, what I have to do now. तो अगर आपका नंबर एक्टिव नहीं है तो इसमें आपको दूसरा नंबर से आपको ट्राई करना चाहिए जो नंबर आपका एक्टिव हो। और उसके बाद यहाँ पे इन्होंने लिखा है if I use sign up it is showing number already registered. तो इसका मतलब अगर आपका जो मोबाइल नंबर ऑलरेडी रजिस्टर्ड बता रहा है उस मोबाइल नंबर को आप याद रखिए और आप जो है फॉरगेट आईडी और पासवर्ड की हेल्प से अपनी यूज़र आईडी और पासवर्ड जनरेट पता कर सकते हैं जैसे हमने आपको बताया, और फिर आप लॉगिन ईजिली कर पाएंगे। और उसके बाद आपको आधार लिंक करना है, उसके बाद आप ईजिली जो है अपनी मार्कशीट डाउनलोड कर पाएंगे मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र की हेल्प से। नेक्स्ट है कि आ, सर मेरा ऑलरेडी अकाउंट बता रहा है, तो आपका अगर अकाउंट बता रहा है तो इसका मतलब आपका अकाउंट बना हुआ है, तो आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड पता होना चाहिए। अगर आपको नहीं पता है तो आप फिर जैसे हमने आपको फॉरगेट आईडी और पासवर्ड बताया है उसी तरह से आपको आ, उसको पता करना है अपनी आईडी और पासवर्ड को लॉगिन करके आपको, ठीक है, अपनी मार्कशीट मिल जाएगी। नेक्स्ट यहाँ पर आ, कमेंट आया है कि सर जो मोबाइल नंबर सीटेट का फॉर्म फिल करते टाइम डाला गया था उसी नंबर से डिजी डिजी लॉकर की आईडी बनानी पड़ेगी या किसी दूसरे नंबर से बनाकर मार्कशीट डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम आपको बताना चाहेंगे कि आपका जो मोबाइल नंबर सीटेट में आपने डाला था ज़रूरी नहीं है आप उसी नंबर को इसमें डालकर डिजी लॉकर वाले में उसको आप लॉगिन करें। आप किसी भी मोबाइल नंबर से इसमें अकाउंट बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। नेक्स्ट है कि सर मैं यूज़र आईडी और पासवर्ड दोनों भूल गया हूँ, अब कैसे साइन इन करूँ। तो इसकी प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हम दे चुके हैं वीडियो के स्टार्टिंग में, तो आप वीडियो के स्टार्टिंग में देख सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मार्कशीट सबको मिलेगी क्या, फेल को भी। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है पूनम के द्वारा। तो ये हम बताना चाहेंगे कि जो मार्कशीट है इन my opinion सबको मिलेगी, लेकिन जो सर्टिफिकेट है सिर्फ उन्हीं को मिलेगा जो क्वालिफाई करेंगे, यानी कि जनरल में 90 मार्क्स और S C S T O B C में 82 मार्क्स जिनके होंगे उनको जो है सर्टिफिकेट मिलेगा। लेकिन मार्कशीट I think सबको मिलेगी और सेवन ईयर तक वैलिड रहेगी जैसा कि आप सभी जानते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर नेक्स्ट कमेंट, ये समझ में नहीं आ रहा है क्या लिखा है। नेक्स्ट देखते हैं, और नहीं हो रहा है, पता नहीं क्या नहीं हो रहा है। 88 मार्क्स हुए तो मार्कशीट आएगी S C B C category, तो 88 मार्क्स हुए तो अगर आप ओबीसी कैटेगरी में हैं या एससी में हैं तो आपकी मार्कशीट आएगी क्योंकि 82 पे क्वालिफाई हो जाएगा।
नेक्स्ट यहाँ पे कमेंट है कि सर मेरे 106 मार्क्स हैं, ये रितु का कमेंट है, तो कॉन्ग्रेचुलेशन रितु, आपका जो है क्वालिफाई हो चुका है। तो मैंने ऐप डाउनलोड कर आधार लिंक कर लिया है, बट मेरी मार्कशीट नॉट फाउंड बता रही है। तो आप भी जो है ऐप में यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि आपने लिखा भी है, तो आप ऐप में मत यूज़ कीजिए, आप जो है सीधे क्रोम ब्राउज़र में जाएं और वहीं पे आपको हमने प्रोसेस पूरा बता दिया है, तो वहाँ पे आपका ईजिली डाउनलोड हो जाएगा जैसे हमने आपको बताया है। तो आप वीडियो के स्टार्टिंग में देख लीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे इन्होंने कमेंट आया है कि सर मेरे 93 मार्क्स हैं, तो कॉन्ग्रेचुलेशन एकता, आपका भी जो है क्लियर हो चुका है। और इसमें इन्होंने लिखा है कि बट मेरा नो रिकॉर्ड फाउंड बता रहा है और क्या करना चाहिए। तो इसका मतलब आप भी मोबाइल ऐप यूज़ कर रहे हैं तो मोबाइल ऐप में नहीं दिखाएगा, तो आपको जो है गूगल के क्रोम ब्राउज़र पे जाना है और वहीं पे जाके आपको यहाँ पर अपनी डिटेल फिल करके वहाँ पे आपको अपना मार्कशीट जो है ईजिली वहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे कि हमने आपको वीडियो में बता दिया है। तो नेक्स्ट हमारे पास कमेंट आया है कि कोई बताएगा कि सीटेट का कोई कह रहा है फिर से रिजल्ट आएगा, कुछ क्वेश्चन रॉन्ग थे तो कोई मना कर रहा है, तो इसका कुछ कंफर्म नहीं कहा जा सकता है कि अगर जो सीबीएसई है उसके पास कंप्लेंट्स जाएंगी और उनको लगता है कि रिव्यू करना चाहिए तो वो अगर रिव्यू करते हैं तो दोबारा से जो रिजल्ट है वो जारी किया भी जा सकता है, कुछ नहीं कहा जा सकता है, ये सब डिपेंड करता है सीबीएसई पे। और नेक्स्ट है यहाँ पर very nice sir thank you. तो ऐसे कमेंट हमें बहुत ही मोटिवेट करते हैं आपके लिए बढ़िया बढ़िया वीडियो बनाने के लिए, तो ऐसे कमेंट आप करते रहिए। नेक्स्ट है DigiLocker से ही किया है, तो आप DigiLocker App यूज़ कर रहे होंगे, इसकी जगह पे आप क्रोम ब्राउज़र यूज़ कीजिए, आपकी मार्कशीट डाउनलोड हो जाएगी। नेक्स्ट है सर मेरे 86 नंबर हैं, एससी कैंडिडेट, तो आपका क्वालिफाई हो चुका है, डाउनलोड नहीं दिखा रहा है, इसका मतलब आप मोबाइल ऐप यूज़ कर रहे होंगे, आप भी जो हैं क्रोम ब्राउज़र यूज़ कीजिए, वहाँ पर जाइए डेस्कटॉप वर्जन पे। नेक्स्ट है कि सर आधार कार्ड लिंक नहीं है नंबर के साथ, what can I do. तो अगर आपका जो आधार कार्ड के साथ आपका मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो इसका कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, हमने आपको बता दिया है कि अगर आप मोबाइल नंबर से जो है आपका आधार कार्ड, अगर आपका मोबाइल नंबर खो चुका है और आप जो है आपको मोबाइल नंबर नहीं पता है तो आपको विदाउट मोबाइल नंबर या विदाउट ओटीपी किस प्रकार से करना है वीडियो में हम आपको बता चुके हैं, आप वीडियो में देखें। नेक्स्ट है I try to create my account on DigiLocker but I couldn't create it as it show that your number is already registered. तो ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हम दे चुके हैं ऑलरेडी रजिस्टर वाला वीडियो के स्टार्टिंग में ही, तो आप जो है देख सकते हैं। और ये कह रहा है कि your number is inactive, तो इनएक्टिव का मतलब तो ये हुआ कि आपका नंबर एक्टिव नहीं है, तो आप किसी और नंबर से भी ट्राई कर सकते हैं। और, और अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं तो फॉरवर्ड आईडी और पासवर्ड का आप ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे कमेंट आया है सर DigiLocker पर सिर्फ मार्कशीट आया है और कोई सर्टिफिकेट आया है बताएं सर। इसका मतलब ये हुआ कि ये पूछना चाह रहे हैं कि मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों आ गए हैं, नहीं तो मार्कशीट आई है फिलहाल, सर्टिफिकेट भी जल्दी ही आ जाएगा, इशू कर दिया जाएगा। नेक्स्ट है कि सर मैंने अपना नंबर कभी रजिस्टर नहीं किया बट डाल रहा हूँ तो रजिस्टर्ड बता रहा है, तो ऑलरेडी रजिस्टर्ड बता रहा है, तो ये फर्स्ट प्रॉब्लम है, ये हम आपको बता चुके हैं इसका सॉल्यूशन। तो आपको यूज़र आईडी पासवर्ड जो है अपना सर्च करना है। नेक्स्ट है Thank you thank you but अभी तक मेरे DigiLocker में मार्कशीट नहीं आया है, कब तक आ सकता है, प्लीज़ रिप्लाई। तो पुष्पा शर्मा आपको भी thank you. और क्या कहते हैं, DigiLocker में मार्कशीट आ चुकी है, आप जो है मोबाइल ऐप को मत यूज़ कीजिए और आप जाइए सीधा अपने गूगल के क्रोम ब्राउज़र में, तो वहाँ पे आपकी जो है मार्कशीट आपको दिखाई दे जाएगी। नेक्स्ट है, सर पहली बार DigiLocker खोला है, उसमें साइन अप करता हूँ तो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर दिखाता है। तो ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हम बता चुके हैं ऑलरेडी, मोबाइल रजिस्टर्ड जो है, तो इसको आपको जो है फॉरगेट आईडी पासवर्ड करना है। नेक्स्ट है, सर मोबाइल नंबर डालने में this number not active बता रहा है, तो ये तो मोबाइल नंबर की प्रॉब्लम है, तो आपको जो है किसी और मोबाइल नंबर से ट्राई करना चाहिए। नेक्स्ट है कि सर मेरे अकाउंट क्रिएट कर लिया है, आधार पैन डीएल इश्यू हो गया है, पर सीटेट की मार्कशीट करने पर डॉक्यूमेंट नॉट इश्यू दिखा रहा है। तो इसका मतलब ये वही प्रॉब्लम है, इसका मतलब आप भी मोबाइल ऐप यूज़ कर रहे होंगे तो आपको भी जो है आ, कुल मिला के गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है, वहीं पे आपको लॉगिन करके आपको अपनी मार्कशीट डाउनलोड करनी है। नेक्स्ट है, सर जी रजिस्टर्ड नंबर दिखा रहा है, क्या करें? इसका मतलब आपका भी जो है फॉरगेट आईडी पासवर्ड वाला ही प्रॉब्लम है, पहले वाली ही प्रॉब्लम है, आपको भी जो है दोबारा से इसको आपको फॉरगेट आईडी पासवर्ड करना पड़ेगा। नेक्स्ट कमेंट आया है, सर मेरा आधार नंबर पे नाम बदल दिया गया है और मेरा मार्कशीट डाउनलोड नहीं हो रहा है, हम क्या कर सकते हैं, प्लीज़ रिप्लाई दें। तो आप जो है आ, सबसे पहले तो अपना जो आधार पे जो आपका नाम है उसको देख लीजिए, डॉक्यूमेंट्स और जो आपने सीटेट का फॉर्म भरते वक्त दिया था वही है, अगर वो नहीं है तो अपने आधार सेंटर पे अपना नाम अपडेट करा लीजिए और उसके बाद जो है आप दोबारा से ट्राई कीजिएगा, आपका ईजिली हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर okay thank you sir, thank you too also. Next है, सर मार्कशीट DigiLocker पे ऑलवेज अवेलेबल होगी ना? तो सेवन ईयर तक तो अवेलेबल होगी जब तक वो वैलिड है, उसके बाद कंफर्म नहीं कहा जा सकता, तो रह भी सकती है नहीं भी रह सकती है। नेक्स्ट है, मे, मेरी मार्कशीट में सिग्नेचर नहीं आए हैं, क्या करना होगा? तो जिन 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 लोगों के भी मार्कशीट में सिग्नेचर वगैरह नहीं आए हैं और या फिर फ़ोटोज़ वगैरह नहीं हैं, तो वो सब जो है सीबीएसई की हेडेक है, वो अपने आप करेंगे सही, दोबारा से उसको सही करके देंगे और आपको सिर्फ वहाँ पे ईमेल करना है उनको, तो आप ईमेल कर दीजिए सीबीएसई वालों को। नेक्स्ट है, ओबीसी कैटेगरी हूँ हूँ तो ओबीसी कैटेगरी के लिए 82 पे क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सर सर्टिफिकेट पर क्वालिफाई है या नहीं लिखा नहीं है, क्या करूँ सर? तो शायद अभी सर्टिफिकेट तो आया ही नहीं है, शायद आपने मार्कशीट डाउनलोड की होगी तो मार्कशीट पे क्वालिफाइड या नॉन क्वालिफाइड नहीं लिखा होगा। आपका जो सर्टिफिकेट आएगा जब आप उसको डाउनलोड करेंगे तो उस पर ज़रूर लिखा हुआ होगा कि आप क्वालिफाइड हैं या नहीं हैं। तो फिलहाल तो मार्कशीट ही आई है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट कमेंट है कि how I sign in to DigiLocker by credential. तो क्रीडेंशियल का मतलब वही है यूज़र आईडी और पासवर्ड। आपको जो है यूज़र आईडी और पासवर्ड से साइन इन करना है। अगर आप भूल चुके हैं तो उसका प्रोसेस हम आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बता चुके हैं। नेक्स्ट है कि सीबीएसई में सीटेट का ऑप्शन कहाँ आ रहा है। तो सीबीएसई में आपको क्लिक करना है और उसके नीचे वाले ऑप्शन में आप ड्रॉप डाउन लिस्ट पे जैसे क्लिक करेंगे तो लास्ट में आपको सीटेट का ऑप्शन तो नहीं मिलेगा, लेकिन टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट मार्कशीट का ऑप्शन मिलेगा, वही आपको क्लिक करना है, वहीं से आपकी सीटेट की मार्कशीट डाउनलोड हो जाएगी। नेक्स्ट है कि बिना आधार कार्ड डाउनलोड कैसे करें सर, प्लीज़ रिप्लाई। तो बिना आधार कार्ड तो आप कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि आप यूज़ ही नहीं कर पाएंगे, आपके पास ऑप्शन ही नहीं आएगा, तो ये तो आप भूल ही जाइए। तो आपको आधार कार्ड तो लिंक करना ही पड़ेगा या फिर आपको आधार कार्ड की कुछ डिटेल तो आपको लिंक करनी ही पड़ेगी। नेक्स्ट है कि thanks good video, तो thanks for the comment Upma. Next है कि सर मेरे 82 मार्क्स आए हैं, सर्टिफिकेट DigiLocker में मिलेगा कि नहीं? तो सर्टिफिकेट का तो कंफर्म कह नहीं सकते, वैसे 82 पे जनरल का तो क्वालिफाई नहीं होगा, S C S T O B C का हो सकता है और उनका जो है सर्टिफिकेट भी मिल सकता है, तो कुछ नहीं कह सकते। नेक्स्ट है सर DigiLocker का मोबाइल नंबर कैसे चेंज करते हैं? तो DigiLocker का जो मोबाइल नंबर है उसमें आपको जो है आपके मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में जाना है और क्रोम ब्राउज़र में जाने के बाद आपको अपडेट प्रोफाइल में क्लिक करना है और वहीं पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोबाइल नंबर का, वहीं से आप उसको चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे सर मैंने फॉर्म में दूसरा नंबर डाला था और आधार में दूसरा है, लिंक है सर, सर्टिफिकेट सही नहीं हो रहा है। तो इसका तो कोई प्रॉब्लम का होनी नहीं चाहिए कि अगर आपने फॉर्म में दूसरा नंबर डाला है और आधार में दूसरा है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो जो आपका आधार है उसको जब आप लिंक करेंगे तो आपके आधार वाले मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाता है, तो वो आपको पता होना चाहिए, वो आपका एक्टिव होना चाहिए, उसको आप उसमें फिल करेंगे। और DigiLocker में तो आप कोई सा भी मोबाइल नंबर डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। नेक्स्ट है कि सर आधार लिंक करने पर ऑलरेडी लिंक बता रहा है और डैशबोर्ड पे you have not linked your Aadhaar वाला मैसेज आ रहा है, तो इसका मतलब है या तो आपने रिफ़्रेश नहीं किया है या आपका ढंग से अपडेट नहीं हुआ है। तो आप जो है अपना जो आधार है उसको दोबारा से अपडेट कर लीजिए, वहीं पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा गूगल क्रोम ब्राउज़र में और DigiLocker की साइट पे जाके साइन इन करके तो अपडेट कर दीजिए, हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि मेरा ओटीपी कहाँ आएगा, सिम टूट गई, तो ओटीपी तो फिर आपका आएगा ही नहीं, तो आपको जो है विदाउट मोबाइल नंबर जो आपका आधार के साथ आपका खो चुका है, इसका मतलब ये वाला प्रॉब्लम का हमने आपको सॉल्यूशन बता चुका है, बता चुके हैं कि अगर आपका मोबाइल नंबर आपको नहीं याद है कि आधार के साथ कौन सा लिंक है और वो सिम टूट चुका है या फिर कुछ भी हो चुका है, तो बिना आप जो है मोबाइल के या ओटीपी के आप कैसे करेंगे, तो इसका प्रोसेस हम आपको बता चुके हैं। नेक्स्ट यहाँ पे कमेंट है कि सर DigiLocker पर मेरा आधार नंबर ऑलरेडी एग्जिस्ट लिखा आ रहा है, तो इसकी प्रॉब्लम ये सॉल्यूशन भी हम बता चुके हैं। आपका पहले से अकाउंट बना होगा और आप जो है मोबाइल ऐप पे साइन अप कर रहे होंगे, इसलिए ऑलरेडी एग्जिट बता रहा है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है कि मेरे अंकल का आधार नंबर ऐड कर सकते हैं? नहीं, तो आपको अपने अंकल का नहीं करना है, अपना ही करना है। नेक्स्ट है कि आ, मेरा मोबाइल नंबर पहले से रजिस्टर्ड बता रहा है, क्या करूं सर? तो आपको जो है फर्स्ट प्रॉब्लम है आपकी, वही जो हम आपको सोल्यूशन बता चुके हैं, तो ऑलरेडी रजिस्टर्ड है तो आपको फॉरगेट आईडी पासवर्ड पे क्लिक करना है। नेक्स्ट है sir please please help me, जब मैं साइन अप के लिए अपना नंबर डाल रही हूँ तो बोल रहा है ऑलरेडी रजिस्टर्ड। तो ऑलरेडी रजिस्टर्ड की फर्स्ट प्रॉब्लम जो हमने आपको सॉल्यूशन स्टार्टिंग में बताया वीडियो के, तो आप शुरू में देख लीजिए, आपको पता लग जाएगा। नेक्स्ट है कि सर मेरा आधार कार्ड नंबर नहीं है, तो इसका मतलब आपके पास आधार कार्ड नहीं है, तो आप अपना आधार कार्ड बनवा लीजिए, तब आप जो है इसमें डिजी लॉकर पे अपना अकाउंट बनाकर उसको लिंक कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि अगर पास नहीं हुए तो सर्टिफिकेट नहीं दिखेगा क्या सीटेट का, तो इसका अभी कंफर्म नहीं कह सकते हैं। वैसे सर्टिफिकेट नहीं आता है जो क्वालिफाई नहीं होते हैं, और फिलहाल अब डिजी लॉकर पे आ रहा है तो कुछ नहीं कह सकते। मार्कशीट तो आएगी लेकिन सर्टिफिकेट का कुछ नहीं कहा, कहा जा सकता अभी। नेक्स्ट है कि सर मैंने अभी तक डिजी लॉकर अकाउंट नहीं बनाया था, अभी अकाउंट बनाया और सर्टिफिकेट आ तो जाएगा ना? तो हाँ जी आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा आपका सर्टिफिकेट। जो अगर आपने अकाउंट अभी भी बनाया तब भी आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। सीटेट का ऑप्शन नहीं आ रहा है, इसका मतलब सीटेट का ऑप्शन आपको नहीं दिखेगा। सीबीएसई आपको सिलेक्ट करना है, उसके नीचे आप जैसे ही ड्रॉप डाउन लिस्ट आपके सामने आएगी तो वहाँ पे टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट मार्कशीट आएगा, तो आपको उसी पे क्लिक करना है, वहीं से आपकी मार्कशीट डाउनलोड होगी, सर्टिफिकेट अभी नहीं आया है। नेक्स्ट है कि सर मेरा आधार मोबाइल नंबर से कनेक्ट नहीं है, क्या किया जाए? तो आपको जो है आधार सेंटर पे जाना है और आधार सेंटर पे जाकर अपना मोबाइल आधार से लिंक करना है और उसके बाद आपको डिजी लॉकर पे अकाउंट बनाना है। और वैसे अगर आपका मोबाइल नंबर नहीं भी है तब भी आप बना सकते हैं, हमने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया है, आपकी ये फोर्थ प्रॉब्लम है। नेक्स्ट है कि प्लीज़ बताएं sir what should I do, और ये पूछ रहे हैं कि मैंने अपना अकाउंट दूसरे मोबाइल नंबर से बनाया है पर आधार कार्ड दूसरे नंबर से लिंक है, तो मेरे डॉक्यूमेंट नहीं आ रहा है क्यों? तो अगर आपका अकाउंट जो है डिजी लॉकर पे आपने दूसरे मोबाइल नंबर से बनाया है और आधार कार्ड आपका दूसरे नंबर से लिंक है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। और यहाँ पे दिक्कत ये आ रही होगी कि आपने अपना आधार जो है लिंक नहीं किया होगा अपने डिजी लॉकर अकाउंट के साथ, तो आप अपना आधार डिजी लॉकर अकाउंट के साथ लिंक कर लीजिए, आपके डॉक्यूमेंट भी आ जाएंगे। और गेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है आपको और वहाँ से आपके अदर डॉक्यूमेंट्स भी आ जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है कि आ, मेरे सोशल साइंस की जगह मैथ्स और साइंस आया है, क्या होगा? तो आपने जो सब्जेक्ट भरा होगा वही आ रहा होगा, वैसे अलग से तो नहीं आएगा। नेक्स्ट है कि सर मेरा आधार में जो नंबर दिया था वो मुझे नहीं मिल रहा है, so what can I do now. तो अगर आप यहाँ पे ये कहना चाहती हैं कि आपका जो मोबाइल नंबर है वो खो गया है, यानी कि वो इनएक्टिव है, या फिर आप भूल चुके हैं, या फिर वो अभी आपके पास नहीं है, तो इसका मतलब आपको आधार जो है लिंक करना है विदाउट मोबाइल नंबर, तो आप इसको सिंपली कर सकते हैं, हमने आपको बता दिया है। ये आपकी पांचवी प्रॉब्लम थी, ये हमने पांचवी प्रॉब्लम डिस्कस कर दी है वीडियो में स्टार्टिंग में। और अगर आप ये कह रहे हैं कि आपको पता नहीं है कि कौन सा मोबाइल नंबर है तो आधार में, तो जब आपके पास आधार आता है तो एक पूरा लिफाफा होता है जिसमें से आप आधार कार्ड को कट करके निकालते हैं, तो जो लिफाफा होता है उसके ऊपर मेंशन किया हुआ होता है कि आपने कौन सा मोबाइल नंबर दिया है, और उस जो आप कटिंग पीस निकालते हो जिसको आप आधार कार्ड कहते हो उस पर मोबाइल नंबर मेंशन नहीं किया हुआ होता है, तो आप उस लिफाफे को ढूंढिए, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट कमेंट आया है गजब, thank you. और नेक्स्ट कमेंट है nice sir, thank you famous YouTuber. तो ये इनका लास्ट कमेंट था। तो ये थे आपके जो भी डाउटफुल कमेंट्स हैं और जो भी हमारे पॉजिटिव आपने रिप्लाई किए हैं वो सब। तो आई होप आपके जितने भी डाउट्स हैं वो सब इस वीडियो में क्लियर हो चुके होंगे, जिसमें हमने आपको पूरा क्लियरली जो है बता दिया है कौन सी जो भी आपकी प्रॉब्लम थी और उसका क्या क्या सॉल्यूशन हो सकता है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड के साथ। तो अब मिलेंगे अगली वीडियो में। Thanks for watching.